इस भयानक गर्मी में किसी भी चीज़ को सुरक्षित रख पाना अपने आप में एक चुनौती है, लेकिन पिछले एक सौ तैंतीस दिनों से एक साध्वी का शरीर एक ही जगह पर जस का तस रखा है। साध्वी के शिष्य इसे समाधि कहते हैं और उनके शरीर पर कोई रहस्यमय लेप लगाते हैं। लेकिन क्या ये उसी लेप का कमाल है या फिर क्लिनिकली डेड करार दी जा चुकी इन साध्वी का सच कुछ और है? वो समाधि है, अंधविश्वास है या फिर कुछ और? जिस पचास डिग्री के टेम्परेचर में इंसान के लिए एक एक दिन निकालना मुश्किल हो रहा है, बाहर चलती हीट वेव से लोगों का जीना मुहाल है, उसी भयानक गर्मी में एक महिला का शरीर एक आश्रम में पूरे एक सौ तैंतीस दिनों तक ही एक ही जगह पर जस का तस यूं ही रखा हुआ है। डॉक्टर उसे डेड बता चुके हैं। वो ना तो सांस लेती है, ना खाना खाती है, ना अपनी जगह से हिलती है और ना ही उनकी धड़कन चल रही है। लेकिन इनके बावजूद उनका शरीर है कि खराब नहीं होता। हैरानी ये भी है कि उनका शरीर ना तो सिर्फ बर्फ की सिल्ली पर रखा है और ना ही डीप फ्रीजर के अंदर, लेकिन इसके बावजूद उनके शरीर में ना तो कोई अकड़न है, ना ही उसके खराब होने के कोई संकेत। तर्क, साइंस, व्यावहारिकता और सिस्टम के पैमानों पर आप इसे जो भी मानते हो, लेकिन उनके शिष्य हैं जो ये मानने को तैयार नहीं हैं कि वो अब जिंदा नहीं है, बल्कि उनके शिष्य इस महिला की इस हालत को समाधि का नाम देते हैं और ये भी कहते हैं कि अब से कुछ दिनों के बाद वो इस समाधि से खुद ब खुद बाहर आ जाएंगी। ये अजीबोगरीब कहानी है lucknow के ananda ashram की, जहां ashutosh maharaj की एक शिष्य sadhvi ashutoshambari पिछले एक सौ तैंतीस दिनों से एक ही जगह पर यूं ही बिना हिले डुले और बिना कोई रोजमर्रा का काम किए जस की तस लेटी है। उनके आश्रम के लोग ये बता रहे हैं कि साध्वी समाधि में है। समाधि का मकसद विश्व कल्याण के साथ साथ उनके अपने गुरु ashutosh maharaj को समाधि से वापस लाना है। असल में खुद ashutosh maharaj का शरीर भी इसी तरह पिछले दस सालों से उनके जलंधर के आश्रम में डीप फ्रीजर में कैद है और sadhvi ashutoshambari के शिष्यों का कहना है कि उनकी गुरु माँ यानी ashutoshambari की समाधि में जाकर ashutosh maharaj को उनकी समाधि से जगाकर इस दुनिया में वापस ला सकती हैं। लेकिन विश्व कल्याण के महामिशन से लेकर ashutosh maharaj को जगाने का ये काम sadhvi ashutoshambari कब तक पूरा करेंगी, इसका साफ साफ जवाब किसी के पास नहीं है।
वैसे साध्वी के अनुयायी चाहें जो कहें, इस समाधि की असली कहानी ये है कि जब sadhvi ashutoshambari samadhi में गई थी तो उन्होंने इसके लिए सिर्फ एक महीने यानी तीस दिनों का वक्त ही तय किया था। उन्होंने कहा था कि महीने भर में वो समाधि से लौट आएंगी, लेकिन वक्त गुजरता रहा और समाधि तीस दिनों से एक सौ तैंतीस दिनों में पहुंच गई, लेकिन इस समाधि से वो अब तक लौटी नहीं। ये कोई नहीं जानता। इस हालात में साध्वी का शरीर आश्रम के कमरे में पिछले नब्बे दिनों से एक ही जगह पर जस का तस है, जहां भीषण गर्मी से उनके शरीर को सुरक्षित रखने के लिए खासतौर पर ए सी और पंखों का इंतजाम किया गया है। साथ ही उनके शरीर पर आश्रम के अनुयायी खास किस्म के जड़ी बूटियों का लेप लगा रहे हैं। ऐसे में अब सवाल ये उठता है कि अगर डॉक्टरों के मुताबिक sadhvi ashutoshambari क्लिनिकली डेड है, किसी समाधि में नहीं है, तो क्या सिर्फ किसी जड़ी बूटी के लेप के सहारे उनके शरीर को इतने दिनों तक इस गर्म मौसम में भी सुरक्षित रखना मुमकिन है? इस सवाल पर दुनिया का जवाब चाहे जो भी हो, आश्रम के अंदर साध्वी के शिष्य कुछ और ही कर रहे हैं। उनके शिष्यों की माने तो अब मौसम को देखते हुए उनके शरीर पर हर रोज जड़ी बूटियों का लेप लगाया जाता है, जिसमें हल्दी, चंदन, कुमकुम के साथ कस्तूरी भी मिला होता है। इस पर आश्रम के अनुयायी खुलकर कुछ बात नहीं बोलते। डॉक्टर sadhvi ashutoshambari के शरीर की एक बार नहीं कई बार जांच कर चुके हैं। इनमें प्राइवेट से लेकर कई सरकारी डॉक्टर भी शामिल हैं और लगभग सारे के सारे डॉक्टरों का यही कहना है कि साध्वी के शरीर में अब जीवन के कोई भी अंश मौजूद नहीं, खासकर उनका सांस लेना, धड़कन, पल्स रेट सब गायब होना, भोजन ना करना, ये सब इस बात का सबूत है। लेकिन विडंबना ये है कि इतने मेडिकल जांच और हर जांच में साध्वी के जीवित ना होने के संकेत मिलने के बावजूद ना तो शासन ना ही प्रशासन इधर झांकने की जरूरत समझ रहा है और ना ही आश्रम के लोग डॉक्टरों की इस राय को स्वीकार कर रहे हैं। बल्कि साध्वी के जीवित होने को लेकर जब साध्वी के शिष्य आशुतोष अंबर से सवाल पूछा गया तो उल्टा उन्होंने मेडिकल साइंस पर ही सवाल उठा दिया और चुनौती दे डाली कि जिंदगी और मौत के लेकर अगर कोई चाहे तो उसके साथ बहस करने के लिए तैयार है। ananda ashram और sadhvi ashutoshambari की समाधि को लेकर मनोविज्ञान की आशंकाओं को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। भक्ति और समाधि अपनी जगह है, लेकिन ananda ashram के हालात को देखकर मनोवैज्ञानिकों को लगता है कि ये किसी मानसिक बीमारी की भी निशानी हो सकती है। बहरहाल ये सही है कि जब तर्क और विज्ञान की सीमाएं खत्म हो जाती हैं तो आस्था और कई बार अंधविश्वास की शुरुआत भी वहीं से होती है। ऐसे में ज़रूरत विज्ञान और अध्यात्म के बीच एक तालमेल की है, जो फिलहाल इस केस में मिसिंग यानी कि बिल्कुल गायब नजर आ रहा है।
lucknow की जिन sadhvi ashutoshambari की समाधि ने लोगों को हैरत में डाल दिया, उनके गुरु ashutosh maharaj की कहानी उनसे भी दस कदम आगे है। ashutosh maharaj का शरीर दस सालों से एक डीप फ्रीजर में रखा है और उनके शिष्यों को यकीन है कि वो रोज एक समाधि से उठकर डीप फ्रीजर से बाहर आ जाएंगे। यही वो तारीख थी जब जालंधर के नूर महल में divya jyoti jagriti sansthan के मुखिया ashutosh maharaj ने जीते जी समाधि ले ली थी। समाधि में जाते हुए वो ऐसे लेटे कि फिर कभी नहीं उठे। एक वो दिन था और एक आज का दिन। महाराज के शिष्य आज भी उनके अपने शरीर में वापस लौट आने की उम्मीद के लिए उनका इंतजार कर रहे हैं। और तो और ashutosh maharaj के शिष्यों ने उनके शरीर को पिछले दस सालों से उनके दोबारा उठ खड़े होने की उम्मीद में एक डीप फ्रीजर में रखा हुआ है। कहते हैं इतिहास कभी ना कभी अपने आप को दोहराता जरूर है। महाराज की समाधि वाली कहानी में ट्विस्ट ये है कि अब ठीक ashutosh maharaj की तर्ज पर उनकी एक खास शिष्या sadhvi ashutoshambari ने भी समाधि ले ली। बाबा के समाधि में जाने के ठीक दस साल बाद sadhvi ashutoshambari अपने बिस्तर पर ऐसी लेटी कि अब तक लेटी है। फिलहाल उनके पूरे शरीर पर कई तरह के लेप लगे हैं। उनके शिष्य उनका दिन रात ख्याल रखते हैं।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।